हेलो दोस्तों दोस्तों आज हम पढ़ेंगे पशुओं में होने वाले रोगों को याद रखने की ट्रिक। ये ट्रिक सिर्फ रोगों को याद ही नहीं रख, रख सकते, बल्कि हम इनको वर्गीकरण करके याद रखेंगे। वायरस जनित रोग कौन सा, प्रोटोजोआ जनित कौन सा रोग है, और विषाणु जनित जैसे विषाणु वायरस हो गया, तो इस टाइप हम याद रखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप उसको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अब बढ़ता हूँ मैं पशुओं में वायरस जनित रोगों की ट्रिक के बारे में। तो ट्रिक काफ़ी सिंपल सी है, बस आपको पेन कॉपी से लिखना है इस ट्रिक को। ट्रिक है वायरस ऋषि पाक का गला गोट के सवेरे खुरटांग। वायरस ऋषि पाक का गला गोट के सवेरे खुरटांग। वायरस से वायरस जनित रोग है पशुओं में। री से बनेगा रिनदेरपस्त, सी से बनेगा शिप पॉक्स, ये पशुओं में होने वाले वायरस जनित रोग है। और क पा से बनेगा, री से बनेगा रिनदेरपस्त, सी से बनेगा शिप पॉक्स, ऋषि हो गया। अब पा से बनेगा पार्वो, और इस के से बनेगा केनाइनडिस्टेंपर। तो पाक हो गया और का यहाँ साइलेंट है। और गला से गल्गोटू बनेगा, और गोट से गोट पॉक्स बनेगा रोग है। ये सारे वायरस जनित रोग हैं। और के वापस यहाँ साइलेंट है, या का और ये के दोनों साइलेंट है। और सवेरे सवे के सवेरे के सवे से बनेगा स्वाइन फीवर, और रे से बनेगा रेबीज। और खुर से खुरपका और मुंह पका, ये सभी पशुओं में होने वाला मुख्य रोग है, ये नॉर्मली होता ही रहता है। और टांग से है ब्लू टंग रोग। तो ये रोग वायरस जनित रोग है, बस आपको ये ट्रिक याद रखनी है, वायरस ऋषि पाक का गला गोट के सवेरे खुर टांग, इससे आप सारे याद कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं प्रोटोजोआ जनित रोग, पशु में होने वाले प्रोटोजोआ जनित रोग। इसकी ट्रिक, इसके एक्चुअल में सारे नाम थोड़े इंग्लिश में है, तो ट्रिक भी इंग्लिश जैसी ही बनी है अपनी। ट्रिक है अपनी बेबी सर फेस थैली एंड फाइल, मतलब कोई सर का नाम है बेबी सर, जो फेस करते हैं थैली एंड फाइल को। तो baby sir face, baby surface थैली एंड फाइल। बेबी से बनेगा बेबिसिओसिस, ये रोग है प्रोटोजोआ जनित। सर से सर्रा रोग होता है, जो कि तीव्रसा रोग भी कहते हैं इस रोग को नाम। और फेस से फसियोलियोसिस रोग बनता है।
और थैली से बनेगा थिलेरियसिस रोग। थोड़ा अजीब सा नाम है, आपको बस पेन पेन से लिखते रहना है। और एन से बनेगा एनाप्लाज्मोसिस रोग और फाइल से बनेगा फाइलेरियसिस रोग। तो ये छहों रोग आप इस ट्रिक की सहायता से याद कर सकते हैं, बेबीसर फेस थैली एंड फाइल। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है जीवाणु जनित रोग। जीवाणु जनित रोग की ट्रिक है पशुओं में थक्षे के गाल पे फड़किया टिट लंगड़ा। आप बस लिखते रहें इस चीज को। थक्षे, अक्षय की जगह यहाँ है थक्षे, थक्षे के गाल पे फड़किया टिट लंगड़ा। अब थ से बनेगा थनेला रोग, क्षय से क्षय रोग बनता है, और के से यहाँ कुछ नहीं बनेगा, गाल से बनेगा ग्लेडर्स रोग जो कि घोड़ों में पाया जाता है ग्लेडर्स रोग मुख्यतः। और पे से बनेगा प्लीहा ज्वर, फड़किया से फड़किया रोग है ये, और टिट से है टिटनेस, और लंगड़ा से है लंगड़ा बुखार। तो जीवाणु जनित रोग की काफी सिंपल सी ट्रिक है, हमने देखी थक्षे के गाल पर फड़किया टिट लंगड़ा, इसे ये जीवाणु जनित रोग आसानी से याद हो जाएंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं मुर्गियों में प्रमुख होने वाले रोग। अब देखते हैं मुर्गियों के जो रोग है, विषाणु जनित रोग में आती है रानीखेत, फाउल पॉक्स, बरसाल एवं मरेक्की। ये चारों रोग मुर्गियों में मुख्यतः विषाणु जनित होते हैं, रानीखेत, फाउल पॉक्स, बरसल, मरेक्की। अब देखते हैं जीवाणु जनित रोग मुर्गियों में पाए जाने वाले, वो है फाउल कालेरा, पुलोरम, ये दोनों रोग जीवाणु जनित हैं। और प्रोटोजोआ जनित रोग है कॉक्सीडियोसिस, सिर्फ एक ही रोग है मुर्गियों में पाया जाने वाला प्रोटोजोआ जनित, वो है कॉक्सीडियोसिस। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने पशुओं में होने वाले रोगों को वर्गीकरण से याद किया था। इस वीडियो में इतना ही है। आपको वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर करें, और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नई ट्रिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।